Very good afternoon to all. I am Ravika from S I M T Nakodar. बच्चों, हमने जो आज एनवायरमेंटल साइंस का टॉपिक करना है वो हम कर रहे थे Sustainable development. Sustainable development जो है उसमें हमने पढ़ा कि Sustainable development क्या होती है, वो कैसे काम वर्क करती हैं, then क्या है कि हमने जो है प्रॉब्लम्स हमें क्या-क्या फेस करनी पड़ती हैं। आज हमने जो पढ़, डिस्कस करना है वो हमने करना है इंडिकेटर्स, ठीक है। जो इंडिकेटर्स होते हैं वो अर्बनाइजेशन का रेट क्या है, ठीक है, उसमें ग्रोथ जो है वो सिटीज़ की क्या है, पॉपुलेशन क्या है, ठीक है। अर्बनाइजेशन का मतलब वैसे होता है कि जब हम किसी एरिया की डेवलपमेंट करते हैं या हम किसी पर्टिकुलर एरिया में अपने विद इन the state ही क्या कर रहे हैं, उन्हें डेवलप कर रहे हैं, या जो अर्बनाइजेशन है जैसे उसमें प्रॉपर सैनिटेशन है, प्रॉपर प्लानिंग है, प्रॉपर रोड्स, रोड्स वगैरह बनी हुई हैं, प्रॉपर मार्केट है आपके पास, तो उसे आप बोल देते हैं अर्बनाइजेशन। अगर आप शहरों में देखो, जैसे शहरों में जो है जगह नहीं होती, रोड्स जो हैं वो प्रॉपरली बनी हैं, हॉस्पिटल की फैसिलिटी है, तो ये सारी क्या है, अर्बनाइजेशन है। इसमें जो है ग्रोथ जो है सिटीज़ में पॉपुलेशन की बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अब जो है, अब देखो जब भी हमने बात करनी है अर्बनाइजेशन की, ऑब्वियसली जो अर्बनाइजेशन है वो कहाँ पे होगी, वो होगी मीन्स लैंड के ऊपर, यानी कि वहाँ पे हम कंस्ट्रक्शन करके जो है क्या कर रहे हैं, लैंड को ख़त्म कर रहे हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली अगर जो लैंड ख़त्म हो रही है तो एनवायरनमेंट के सर्वाइवल के चांसेस जो हैं वो हम क्या कर रहे हैं, ख़त्म कर रहे हैं। अब बोलते हैं इसमें परसेंटेज जो है हाउसेस की या बिल्डिंग्स की, जो कि एक इमरजेंसी कंडीशन होती है, ठीक है, तो वो भी हमने देखनी होती है। इसमें क्वांटिटी जो है एनर्जी कितना लॉस कर रही है ट्रांसपोर्टेशन में, वो हमने देखना है कि हमारा जो है इकोलॉजिकली हम कितनी क्लीन बिल्डिंग मटेरियल जो है वो यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, कि हम जो है ऐसा मटेरियल तो नहीं यूज़ कर रहे जिसमें हम एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो ये जो है ये कुछ इंडिकेटर्स हैं कि हमारा जो है Sustainable development पे हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। देखो अगर जो हम बात करते हैं सस्टेनेबिलिटी की, तो इसमें देखो कन्वेंशनल मेथड दिया है और सस्टेनेबल मेथड दिया है। इसमें शेड्यूल है, क्वालिटी है, कॉस्ट है, ठीक है। लेकिन अगर जो हम Sustainable development की बात करते हैं तो आपका देखो शेड्यूल है, कॉस्ट है, क्वालिटी है, एनवायरनमेंट है एंड पीपल है, ठीक है। ये जो है ये क्या है, स-, इन सभी ने देखना है। अब हम बात करते हैं इसका मेन, अ, ऑब्जेक्टिव की। बोलते हैं हम, हमने जो इक्वली डेवलप्ड रीजन्स हैं जिसमें उनका जोग्राफिकल या रिसोर्स पोटेंशियल जो है वो है। अब बोलते हैं 2030 में जो यूजेज है रिन्यूएबल एनर्जी की सोर्सेज की वो जो है 15% होगी, और जो सस्टेनेबल ग्रोथ है हमारी यूजेज की या फिर एनर्जी की या टेक्नोलॉजी सेविंग की, ठीक है, जो कि हमारे क्या है कंटेम्प्रेरी इक्विपमेंट्स है। तो इसमें हमें बिल्ड करना पड़ेगा इंडस्ट्रीज़ को, इसमें हमें जो है इकोलॉजिकली सेफ या इफ़ेक्टिव मटेरियल्स जो हैं वो क्या करने पड़ेंगे, यूज़ करने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये जो है ये तभी पॉसिबल है। नेक्स्ट जो है गवर्नमेंट जो है वो हमें सपोर्ट प्रोवाइड करे ताकि हम जो है न्यू सस्टेनेबल टेक्नोलॉजीज ले लेके आए। देखो हमने जो है सपोर्ट तो कर दिया, इंट्रोडक्शन तो कर दिया टेक्नोलॉजीज़ का, लेकिन अगर से लोगों ने उससे यूज़ ही नहीं किया, ठीक है, तो क्या उस चीज़ का तो कोई बेनिफिट ही नहीं है कि आप मीन्स क्या कर रहे हो, आप सिर्फ प्लान कर रहे हो लेकिन उसका इम्प्लीमेंटेशन जो है वो पॉसिबल नहीं हो रहा। तो अगर जो उसका आप इम्प्लीमेंटेशन ही नहीं है तो आप में जो है पॉसिबिलिटी नहीं रहती कि आप उस वर्क को अच्छे से कर पाओ। नेक्स्ट जो है वो इफ़ेक्टिव लेजिस्लेटिव मैकेनिज्म है। इसमें रियल एस्टेट या लैंड मार्केट्स जो हैं वो हमने देखनी है, यानी कि जो हमारा एक वर्क है कि लोग क्या करते हैं, पैसा दे के कोई भी ज़मीन अपने नाम करवाते हैं, चाहे वो इन्वायरमेंट की हो, ठीक है। तो ये जो हमारी करप्शन है इसे हमने बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव वे में यूज़ करना है, जहाँ पे जो है लेजिस्लेटिव या का इफ़ेक्टिव एक इम्पैक्ट जो है वो होना चाहिए किसके ऊपर, हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर, ठीक है, या लैंड मार्केट्स के ऊपर या एस्टेट्स के ऊपर। तो ये चीज़ जो है ये हमें देखनी पड़ेगी। देखो अब जो है हमने क्या करना है, हमने जैसे ग्रीन डिज़ाइन किया, हेल्दी डिज़ाइन है, ठीक है, देन ये क्या है, सस्टेनेबल डिज़ाइन होना चाहिए, इन्वायरमेंटल डिज़ाइन होना चाहिए। यानी कि अगर आप बिल्डिंग बनाते हो तो आप उसमें जो है क्या करो, पार्क्स बनाओ, देन आप जो है उसमें प्लांटेशन बनाओ, गार्डनिंग की टेक्निक्स बनाओ, ठीक है, वेस्टेज जो है वो कम करें। अब हम बात करेंगे सॉल्यूशंस की या फिर सिनेरियोज़ की, ठीक है, कि हमारा क्या चल रहा है। अब बोलते सॉल्यूशंस या सिनेरियोज़ जो हैं ये क्या होने चाहिए गवर्नमेंट को ऐसे प्रोग्राम। अब देखो हम Sustainable Development को कैसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। गवर्नमेंट के ऐसे प्रोग्राम होने चाहिए जिसमें डेवलपिंग कंट्री में, ठीक है, उन्हें सब्सिडीज़ देनी चाहिए, लोन देना चाहिए, प्लस इन्वेस्टमेंट, ताकि वो जो है अपने डिज़ाइन को या मॉडल्स को और अच्छा जो है वो बना सकें। अब जो है इंट्रोडक्शन करें वो स्ट्रिक्टली इकोलॉजिकल कंट्रोल का, कि बिल्डिंग की प्रोसेस या कंस्ट्रक्शन वेस्ट को हमने क्या करना है, यूटिलाइज करना है या रिसाइकल करना है। नेक्स्ट एनकरेज करना है किसको, क्लीन मटेरियल्स को कंस्ट्रक्शन के लिए, यानी कि हमने जो है ऐसे मटेरियल बनाने हैं जो कि हमारे एनवायरनमेंट को कोई भी नुकसान ना पहुंचाए। अब हमने क्या करना है, मिक्स्ड यूज़ करना है कम्युनिटी प्लानिंग्स का, ताकि हम जो है सपोर्ट कर सके कंटिन्यू कंटिन्यूस पेडेस्ट्रियन लिंकेज का। इसमें उसका रेजिडेंटल, इंस्टीट्यूशनल, कमर्शियल या रिक्रिएशनल प्लेसेस जो हैं वो हमने सपोर्ट करने अपने डेली लाइफ में, ठीक है। अब कौन कौन से मेजर्स हमें लेने चाहिए? सबसे पहले 2005 में एक न्यू लॉ जो है वो इकोसिस्टम जो है यूक्रेन ने अपने इफ़ेक्ट में लेके आया, स्टार्ट किया। तो गवर्नमेंट को जो है ऐसे प्रोग्राम्स को बढ़ावा देना चाहिए। गवर्नमेंट के प्रोग्राम जो हैं कि उन्होंने इम्प्रूव करना है नेशनल इकोलॉजिकल नेटवर्क, वो भी उन्होंने ऑलरेडी इंट्रोड्यूस करके रखा हो, ठीक है। सितंबर 2006 में हमने जो है मीटिंग जो है बिजनेस के एनजीओ की या गवर्नमेंट कंसर्निंग इकोलॉजिकल या Sustainable development को हेल्ड करना है, ठीक है। तो ये जो है ये हमारे कुछ कंक्लूजन्स जो हैं वो हमें दिए गए हैं। इन्होंने कुछ एग्जांपल्स के साथ इसे डिस्कस किया है। कॉन्टी स्टोरी यूक्रेन में एक प्लांट जो है वो कंस्ट्रक्शन वेस्ट के लिए जो है हमने बनाना है, लेकिन ये जो है ये हमारे आउटस्कर्ट्स पे होना चाहिए, मीन्स बाहर। इसमें जो है बहुत सारे इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स जो थे वो बिल्डिंग के लिए जो कि इकोलॉजिकल सेफ या एफिशिएंट हाउस जो है डेवलपमेंट की हो, हमें जो है प्रॉपर फाइनेंसिंग होनी चाहिए। न्यू वेस्टलेस टेक्नोलॉजी जो है वो हमने इंट्रोड्यूस करनी चाहिए, ठीक है बच्चे। आज के लिए इतना ही, कोई प्रॉब्लम है आप पूछ सकते हैं। Thank you class.